Diabetes में ये Marie Biscuit खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं lokendra tomar और आप देख रहे हैं चैनल Diabexy, जहां हम Diabetes मैनेजमेंट से रिलेटेड साइंटिफिक इंफॉर्मेशन बड़ी सिंपल लैंग्वेज में शेयर करते हैं।
Diabexy Diabetes मैनेजमेंट के लिए फूड प्रोडक्ट्स बनाते हैं। Diabexy के प्रोडक्ट्स आपको आसानी से ऑनलाइन अमेज़न, फ्लिपकार्ट समेत बहुत से वेबसाइट्स पर मिल जाते हैं। तो अब देर किस बात की, Diabexy आटा आज ही ऑर्डर करें, फायदा जरूर होगा।
जो ये Marie Biscuit है, इसकी भी अपनी एक हिस्ट्री है। 1875 के आसपास जो इंग्लैंड के जो रॉयल फैमिली होती थी, उनका एक मेंबर था मारिया, जो लेडी थी, उस मारिया के नाम पे ये बिस्किट बनाया गया। तो लंदन की एक बेकरी ने इस बिस्किट को बनाया और ये बिस्किट क्रिस्पी था, ड्राई था, इसमें थोड़े छेद थे और उस पे मारिया नाम लिखा हुआ था। भाई 1875 में बिस्किट के ऊपर नाम लिखना एक बड़ी बात हुआ करती थी और ये रॉयल फैमिली से जुड़ा हुआ था। तो ये बिस्किट बहुत पॉपुलर होगा, मारिया के नाम से बिस्किट। और फिर हम जंप करके आते हैं 100 साल बाद 1975 में। तो 1970 का जो एरा था, ये लो फैट डाइट का एरा था। पूरे मेडिकल कॉलेजेस में ये सिखाया जाता था कि फैट नहीं खाना, एकदम ज़ीरो ऑयल, ऑयल दिख ना जाए, घर में ऑयल दिख जाए तो घर छोड़ के भाग जाओ। मतलब ऐसी चीज़ें लोगों को सिखाई जा रही थी, फैट से डराया जा रहा था। और जो लोग मेडिकल कॉलेज में नाइनटीन सेवेंटीज़ में पढ़े हैं, वो आज भी अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो वो लोगों को यही सिखाते हैं कि फैट नहीं खाना, घी नहीं खाना, वो प्रॉब्लम हो जाएगी, हार्ट अटैक हो जाएगा। भाई साइंस ने 50 साल में बहुत तरक्की कर ली है। पहले जब लोगों को ये पता लगा था कि भी हार्ट अटैक हो गया, उन्होंने आर्टरीज में जो ब्लॉकेज था उसको निकाल के देखा और निकालने के बाद पता चला इसके अंदर तो फैट और कोलेस्ट्रॉल मिला हुआ है। तो जो फैट और जो कोलेस्ट्रॉल है उसी को उन्होंने ये मान लिया यही हार्ट अटैक करता है, यही हार्ट डिसीज क्रिएट करता है। लेकिन भाई साहब, बॉडी में तो हर एक सेल फैट से ही बना हुआ है। बॉडी का सारे पार्ट्स जो हैं कहीं ना कहीं फैट की रिक्वायरमेंट है। आपका ब्रेन 60-70% फैट का बना हुआ है, तो फैट से डरने की जरूरत नहीं है। तो एनीवे, उस टाइम पे जो मेडिकल कम्युनिटी थी नाइनटीन सेवेंटीज़ में, उन्होंने ये Marie Biscuit को बहुत पॉपुलर किया। अच्छा, Marie Biscuit एक टाइप ऑफ बिस्किट है जो क्रिस्पी है और ड्राई होता है, और Marie Biscuit को बहुत सारी कंपनीज अपने अपने ब्रांड में, अ, बेचती हैं। तो Marie Biscuit किसी कंपनी का प्रोडक्ट नहीं है, Marie Biscuit एक टाइप ऑफ बिस्किट है जो बहुत सारी कंपनीज बनाती हैं हमारी इंडिया में। हर कंपनी जो भी बिस्किट बनाती है उसका Marie Biscuit आता है। तो Marie Biscuit को हम समझने की कोशिश करते हैं कि डायबिटिक पेशेंट के लिए ठीक है या नहीं है। तो देखिए, अगर डायबिटिक पेशेंट के लिए डाइट बनानी है हमें, हम डायबिटिक पेशेंट हैं, हमें अपने लिए कुछ भी चूज़ करना है तो ऐसे सुना सुनाई बातों पे विश्वास नहीं करना है, हमें अपना दिमाग लगाना है, साइंस लगानी है, तभी कुछ ना कुछ जो है आपको फ़ायदा होगा इतनी नॉलेज गेन करने का Diabetes के बारे में। तो पहले हम देखते हैं कि ये Marie Biscuit बना किन चीज़ों का होता है। तो जब आप इसके इंग्रेडिएंट पढ़ेंगे तो इंग्रेडिएंट में मिलेगा आपको कि इसमें मैदा है, मैक्सिमम क्वांटिटी ऑलमोस्ट 70 टू 80% के आसपास मैदा मिलेगा आपको। इसमें फिर शुगर होगी, इन्वर्ट शुगर होगा, और इसमें ऑयल होगा, और इसमें कुछ मिल्क पाउडर होगा। ये इसकी मेजर कंपोजिशन आपको मिलेगी। अब इसमें शुगर तो आपको समझ में आया, ये इन्वर्ट शुगर क्या होता है थोड़ा मैं इसको भी आपको एक्सप्लेन करता हूँ ये इन्वर्ट शुगर क्या होता है। तो इन्वर्ट शुगर ये नॉर्मल शुगर ही होता है। जो सुक्रोज होता है उसमें 50% ग्लूकोज है और 50% फ्रुक्टोज है। तो ग्लूकोज और फ्रुक्टोज ये दोनों आपस में ऐसे चिपके हुए हैं, बॉन्ड बना हुआ है। लेकिन क्या करते हैं कि लेबोरेटरी में इसको हाइड्रोलाइसिस एक प्रोसेस कहते हैं, ब्रेक करके ग्लूकोज और फ्रुक्टोज अलग कर देते हैं। तो जब ग्लूकोज और फ्रुक्टोज अलग हो गया, जुड़ा, जुड़ा नहीं है, अब अलग हो गया, तो ये इन्वर्ट शुगर कहते हैं इसको। तो इन्वर्ट शुगर, शुगर कोई अंतर नहीं है डायबिटिक पेशेंट के लिए, जो glycemic load है वो तो बराबर है, ब्लड शुगर पे इन्फ्लुएंस बराबर है, लेकिन जब आप बिस्किट बनाते हैं तो डिफरेंट है। अगर आप शुगर लेके बिस्किट बनाते हैं तो कई बार थोड़े ग्रेन्यूल्स आ जाते हैं, ग्रेन्स आते हैं उसमें, लेकिन अगर आप इन्वर्ट शुगर से बनाते हैं तो वो लिक्विड रहता है, उससे ग्रेन्स नहीं आते, प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छा बनता है, ज़्यादा क्रिस्पी बनता है, बहुत रिफाइंड प्रोडक्ट बनता है। इसलिए ये इन्वर्ट शुगर ज़्यादातर बिस्किट्स में यूज़ किया जाता है। तो ये आपने कंपोजिशन देखा, जो इंग्रेडिएंट है इनमें से कोई भी आप देखेंगे लो glycemic load वाला नहीं है। तो पहले तो यही गड़बड़ है, कोई लो glycemic load वाला इंग्रेडिएंट नहीं है। अब इसका न्यूट्रिशनल वैल्यू भी चेक कर लेते हैं। तो ज़्यादातर Marie Biscuits में आप देखेंगे 80% के आसपास कार्बोहाइड्रेट मिलेगा आपको, 80%। तो किसी में 77 होगा, किसी में 78 होगा, किसी में 79 होगा, पर इन जनरल उसी के आसपास आपको कार्बोहाइड्रेट की वैल्यू मिलेगी। और फैट अप्रोक्सीमेटली 10% के आसपास मिलेगा। और अगर हम इसका glycemic load निकालेंगे तो आप देखेंगे भाई 80% अगर इसका कार्बोहाइड्रेट कंटेंट है पर 100 ग्राम, तो 80 मल्टीप्लाइड बाय glycemic इंडेक्स, तो glycemic इंडेक्स हम 70 मैदे का ले लेते हैं, 80 मल्टीप्लाइड बाय 70 डिवाइड बाय 100, तो ऑलमोस्ट 56 के आसपास आ गया। तो किसी का 54 होगा, किसी का 55 होगा, किसी का 56 होगा, glycemic load इसी के आसपास मिलेगा। अब थोड़ा दिमाग लगाइए, जो चीनी है शुगर, उसका glycemic load 65 और जो ये Marie Biscuit है इसका 55, तो क्या बहुत ज़्यादा डिफरेंस नज़र आ रहा है आपको? तो आदमी जैसा चीनी खा ले वैसे इंपैक्ट आपको ये Marie Biscuit का दिखाई देगा।
तो जब तक आप एनालिसिस नहीं करेंगे ना, साइंटिफिक एनालिसिस, आपको समझ में नहीं आएगा। अच्छा, अब हम दूसरे टाइप के बिस्किट्स को देखते हैं। जैसे ये मैरी का क्या था कि ये ड्राई और क्रिस्पी होता है। अब क्रिस्पी होते हैं पर वो ड्राई नहीं होते, जैसे ये दूसरे वाले बिस्किट आप देख रहे हैं। अब इनको देखते हैं इनका इंग्रेडिएंट क्या है। तो इंग्रेडिएंट फिर देखिए आप, मैदा है, शुगर है, इन्वर्ट शुगर है, मिल्क पाउडर है और ऑयल है। तो चाहे Marie Biscuit हो चाहे ये बिस्किट हो, जो इंग्रेडिएंट है वो सेम है, कंपोजिशन थोड़ी थोड़ी चेंज हो जाती है। वो कैसे? अब आप इसका न्यूट्रिशनल वैल्यू देखिए, तो न्यूट्रिशनल वैल्यू इसमें कार्बोहाइड्रेट आप देखेंगे 70% के आसपास है, उसमें 80% के आसपास था, तो 10% इसमें कार्बोहाइड्रेट कम हो गया और 10% फैट बढ़ गया। तो इसमें 20% के आसपास आपको फैट मिलेगा, उसमें 10% के आसपास था। अब इसका अगर आप glycemic load निकालेंगे तो मारी से कम निकलेगा, क्योंकि अगर आप इसमें देखते हैं कि सेवेंटी, अगर मान लीजिए मैं मैक्सिमम कार्ब ले लूं, सेवेंटी मल्टीप्लाइड बाई सेवेंटी जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, तो इसका 49 आ गया, उसका 55 के आसपास आ रहा था। तो जो नॉर्मल वाला बिस्किट है इसका glycemic load इस मैरी वाले से कम है। और जब भी आप कहीं डॉक्टर विजिट पे जाते हैं, डाइटिशियन के पास में जाते हैं, वो कहते हैं कि भैया ये फैट नहीं खाना चाहिए आपको, फैट से गड़बड़ है। तो जो ये, ये मैरी वाला जो बिस्किट है ये लो फैट बिस्किट है, इसीलिए इसको समझाया जाता है, इसीलिए सिखाया जाता है कि इसको खाओ, लेकिन इसका glycemic load तो ज़्यादा है। ध्यान रखिएगा हमेशा, जहाँ पे भी कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है फैट कम है, मतलब glycemic load ज़्यादा है। जहाँ कार्बोहाइड्रेट कम है, फैट और प्रोटीन ज़्यादा है, glycemic load कम होगा। और डायबिटिक पेशेंट की डाइट में glycemic load को कम करना बहुत ज़रूरी है, ब्लड शुगर कंट्रोल नहीं होगा नहीं तो। तो आपने देखा कि जो glycemic load का जब आप क्राइटेरिया लेते हैं तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता है। एक और हम आप देखते हैं कि जब आदमी का ब्लड शुगर लेवल लो हो जाता है, हाइपोग्लाइसीमिया में चला जाता है, तो वो कौन सा बिस्किट खाता है? तो नॉर्मली लोग कहते हैं कि वो पार्ले जी वाला ये बिस्किट खा लेते हैं कि भाई ये पार्ले जी ग्लूकोज बिस्किट है, ब्लड शुगर कम हो तो खा लेते हैं। अच्छा, अब इसका न्यूट्रिशनल कंपोजिशन देख लेते हैं और इसकी इंग्रेडिएंट वैल्यू देख लें। तो इंग्रेडिएंट देखिए तो क्या है इसमें, मैदा, sugar, invert sugar, milk powder, oil. अरे वही तो है सारा इंग्रेडिएंट जो मैरी वाला था। अब इसका न्यूट्रिशनल वैल्यू देख लीजिए, तो मैरी वाले में 80% के आसपास कार्बोहाइड्रेट था, इसमें अराउंड 75 के आसपास है। फैट उसमें 10% था, इसमें 15% है। तो आप देख रहे हैं कि अगर ब्लड शुगर लेवल कम हो जाए तो इसको खाने की बजाय तो वो मैरी वाला ही खा ले आदमी, क्योंकि उसका glycemic load इससे ज़्यादा आ रहा है। तो ये बीच का प्रोडक्ट हो गया। तो एक इन जनरल तो आप ये समझ लीजिए कि जितने भी बिस्किट आते हैं उनके इंग्रेडिएंट ऑलमोस्ट सेम है, थोड़ा बहुत बस कंपोजिशन चेंज होती है। और अगर मैं एक रेंज देने की कोशिश करूं आपको तो आप समझ लीजिए कि ज़्यादातर जो बिस्किट मैदे के बने होते हैं 45 से लेके 55 के बीच में ज़्यादातर बिस्किट्स का glycemic load आपको मिलेगा।
और ये पता तभी चलेगा जब आप ध्यान से देखेंगे। इसलिए लेबल रीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप लेबल पढ़ते हैं तभी पता लगता है कि glycemic load क्या है, ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या है, इसका न्यूट्रिशनल कंपोजिशन क्या है, इसके इंग्रेडिएंट क्या है। Diabexy आपकी हेल्प करना चाहता है, आपकी मदद करना चाहता है। इसलिए Diabexy जो बिस्किट्स बनाता है, जैसे आप Diabexy का आलमंड कुकीज़ देखेंगे, ब्रेकफास्ट बार देखेंगे या जीरा कुकीज़ देखेंगे, इसमें वो सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जिसका glycemic load कम होता है। इसलिए जब इनसे प्रोडक्ट बनता है उसका glycemic load भी कम होता है। तो हमेशा कुछ भी परचेज करें तो इंग्रेडिएंट देखें, और इंग्रेडिएंट की लिस्ट में जब आप देखेंगे तो कौन से प्रोडक्ट जो आपको अवॉइड करने हैं जिसका glycemic load एकदम ज़्यादा होता है, सबसे पहले maltodextrin, maltose, dextrose, glucose, liquid glucose, जो ये हनी, ये इस टाइप की चीज़ें जहां पे भी आपको दिखाई दें, समझ लीजिए इनका glycemic load ज़्यादा है। और पता कैसे चलेगा, जो ये glycemic load वाला जो चार्ट है Diabexy का, आप इसमें शुगर वाले जब सेक्शन में जाएंगे तो आप बहुत सारी टाइप की शुगर्स लिखी हुई हैं जो किसी प्रोडक्ट के अंदर लिखी होती हैं, वहां देखने से आपको पता लग जाएगा कि किसका glycemic load कितना है। तो हमें फैट से नहीं डरना है, हमें ज़ीरो फैट पे नहीं जाना है, हमें कम glycemic load की तरफ जाना है, क्योंकि जो glycemic load है वही blood sugar level को बढ़ाता है, और blood sugar level बढ़ेगा तो किडनी खराब होगी, हार्ट अटैक का खतरा होगा, ब्रेन डैमेज होगा, लिवर डैमेज होगा। तो glycemic load बड़ा इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है। जब आप डायबिटिक डाइट में कोई भी फूड चूज कर रहे हैं तो हमेशा glycemic load आपको देखना है, फैट से डरने की जरूरत नहीं है। तो इन माय ओपिनियन, मेरा कंक्लूजन ये है कि जो Marie Biscuit जो है, इन मैरी बिस्किट्स में कार्बोहाइड्रेट कंटेंट बाकी बिस्किटों से ज़्यादा है और बाकी बिस्किटों से इसका glycemic load भी ज़्यादा है। तो डायबिटिक पेशेंट को तो ये वाला तो बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। अगर आप कंपेयर करेंगे तो सबसे ज़्यादा glycemic load इसका है। तो नॉलेज और डिसिप्लिन, इसीलिए ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। Diabexy से जुड़िए, कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर होगा आपका। Thank you.